भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता हैं। दुबे जी, आपका भी बहुत स्वागत है कार्यक्रम में। तो क्या हम इसको ऑफिशियली मान लें कि राष्ट्रीय लोकदल आपके एनडीए के गठबंधन का पश्चिम UTTAR PRADESH में हिस्सा है?
ब्रजेश जी, इंतजार करिए और अभी बताया ही अनिल दुबे जी ने कि उनके नेता के ट्वीट का इंतजार करिए। हमारे पार्टी की तरफ से भी ऑफिशियल जो बातचीत आएगी उसका इंतजार कीजिए। लेकिन एक बात जो बड़ी बात अनिल दुबे जी ने भी कही, और आज का दिन जो है बहुत खास है। खास इसलिए है कि प्रधानमंत्री जी ने जो बात कही थी, सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास, वो योजनाओं से लेकर नीतियों तक में और देश के महापुरुषों को सम्मान देने तक हर जगह हमने दिखाया है और उसको करके जनता के सामने रखा है।
हम्म।
अब बड़ी बात यह है कि आज जो सम्मान मिल रहा है उससे भी कई लोगों को तकलीफ है। अब आप देखिए, जयराम रमेश जी का एक ट्वीट आया, उसमें उन्होंने कहा कि ये तीनों जो हैं, स्वामीनाथन जी, नरसिम्हा राव जी और चौधरी साहब, ये तीनों भारत रत्न थे, भारत रत्न रहेंगे। बिल्कुल सही बात है। लेकिन मुझे वो भी याद आता है कि जब नरसिम्हा राव जी के पार्थिव शरीर को Congress मुख्यालय में नहीं जाने दिया गया, उस समय भी तो वो भारत रत्न थे।
सर, मुद्दे पे रहिए सर। और आप तो क्लेम किए थे पिछली DEBATE में मेरे साथ कि 80 में 80 जीत लेंगे, अब आपको गठबंधन करना पड़ रहा है, कुछ तो कमी है सर।
और चौधरी साहब के साथ तो जी। तो 80 में 80 नहीं, 80 में 80 में 80 तो हम तब भी कह रहे थे जब हम ऑलरेडी गठबंधन में थे।
तो फिर इनके साथ की क्या जरूरत थी? अपनी जीती हुई सीट आप RLD को दे रहे हो सर, अपनी सीट जीती सीट दे रहे हो आप,
हमारे साथ तो, हमारे साथ तो अपना दल और निषाद पार्टी है ही ना नहीं, हमारे साथ तो अपना दल और निषाद पार्टी है ही,
इनको क्यों लिए आप?
और हमारा कुनबा लगातार बढ़ रहा है। और इसी आधार पे हम कह रहे हैं कि जो हमारी योजनाएं हैं, नीतियां हैं, नीयत है, कार्यक्रम है, और हमारे जो परिवार, हमारा जो कुनबा बढ़ रहा है उसके आधार पे 80 में 80 जीतेंगे और देश में 400 सीटों का लक्ष्य है।
तो यही तो मैं जानना चाहता हूं कि फिर इनके इनके साथ लेने के पहले आप 80 जीत रहे थे, अब इनको भी साथ लाए हैं आप, तो कुछ तो डाउट रहा होगा ना, तभी तो इन्हें लाए हैं।
इसमें क्या बुराई है, इसमें क्या खराबी है? नहीं, बिल्कुल नहीं। परिवार में परिवार जितना बड़ा होता है मजबूती उतनी अच्छी होती है। राजनीति में आप जब चलते हैं तो आपको मजबूत लोगों का साथ जो मिलता है, आप उसको छोड़ते तो है नहीं।
तो आपके लिए तो फिर ये यूजलेस हैं, अगर आपकी भाषा माने तो ये यूजलेस हैं। तो क्या ये यूजलेस है?
नहीं, क्या ब्रजेश जी जरा रिपीट करिएगा।
तो क्या ये यूजलेस हैं जो आप इनके आने के पहले भी उतनी जीत रहे थे, उनके आने के बाद भी, तो इनकी कोई उपयोगिता नहीं है आपकी नज़र में फिर?
नहीं नहीं ब्रजेश जी, राजनीति में जो लोग भी सार्वजनिक जीवन में है सबकी अपनी अपनी उपयोगिता है और किसी की उपयोगिता से कोई इनकार नहीं कर सकता। अगर Akhilesh Yadav जी राजनीति में है तो उनकी भी उपयोगिता है, Congress पार्टी है तो उसकी भी उपयोगिता है, हमारी भी है, जयंत चौधरी साहब की भी है, सबकी उपयोगिता है। हम किसी पर सवाल नहीं उठा सकते। हाँ, यह जरूर है कि हम अपनी मजबूती के लिए कार्य करते रहेंगे और राष्ट्र के लिए जो बेहतर होगा।
Thank you.